को नमस्कार हुआ दोस्तों मेरा ना मैं जाय शर्मा और आज मैं आप लोगों के लिए लाया हूँ एक मोबाइल का गिंबल इंग मोबाइल का एक तरीके से फोटे स्टेबलाइजर आपने देखा होगा कि जातर कहीं हो बारा फुटेज हो देखते हो बहुत स्मूध लोती है बहुत सदा बटरली एक तरह की से वीडियो जो है आजकल के लोग बनाते हैं तो मैंने सुझा कि मिर को जो है एक गिंबल लेना चाहिए ताकि में जाएज सदा स्टेबलाइस वीडियो बनाता हूं तो उसके बहुत सदा जो अगेरा आते हैं बहुत जाए डूलती जो है वह फुटेज बनती है और मैं वैसा नहीं जाता कि वैसी वीडियो जो है वह तरीके से मेरा ट्रेडमार्क सब्सक्राइब करते हैं तो मैंने एक फोन का गिंबल मंगवा लिया और मेरे पास जो फोन है उसका भी कैमरा है वह बेस्ट इन क्लास है किसी भी फोन के अंदर तो मैंने तरीके से मैं इसके शॉट्स भी वीडियो के अंदर इंक्लूट करना स्टार्ट कर दूँगा तो फा फाइनली जो है मैंने डीजा ओस्मा मॉइल 3 लिया इसको अगर अपन अन्बॉक्स करते हैं तो फिर मैंने जो है इसके अंदर कोई सा भी मोर वाला कॉम्बो जो है नहीं मंगवाए इसके अंदर कॉम्बो भी आता है जो की एक दो हजार रोप जाता महेंगा होता है मैंने न पढ़े हुए है और बात रही ट्राइपॉड की तो में ट्राइपॉड जो है वो भी मेरे पास एक एक एक्स्ट्रा पढ़ा हुआ था ज्योंकि लगबग 500 वेगा आप Amazon से जो है वो खरीच सकते हो अन्बॉक्सिंग के अंदर आपको इन मोबाइल स्टीकर पैड्स भी मिलत पैडर से लगा लेता हूं इसके अंदर फोन एंड़ और फोन गेरा लगाने जो है इसको बहुत जादा जो है वह सिंपल आपको फोन को बैलन्स करना होता है और तो बीजिए जो है ट्राइपड ये ट्राइपोड बोल रहा हूं ये गिंबल जो है वो जो हैं मेरी काल जो ही होती है अगर आप गिंबल अगेरे के साथ ट्रैवल करते हो क्योंकि जाहतर दर फिल्मेकर जो है वो करते ही है इसको Verme Okay, Pb press को जोंब नब फैसा क्रिए है' है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अचिक चांअ इक बर एक बटर को दबा करते हों फिर गंबल का एप जो है वो खुल जाएगा जैसे के आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा स्टेबल जो है वह फोन आरी हो चुका है यहाँ पे ज़्सक्ता हूं में को जड़ा सब बहुत हाथ के बाद के इस पैस नहीं है यहाँ पे लोगा जो है वो टाइमर्स वगेरा शूट करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है जो DJI जो ट्राइपोड आता है वो थोड़ से महंगा आता है लेकिन वो थोड़ से लंबा है तो उससे ज़्यादा अच्छी तरीके स्टेवल होता है लेकिन इससे भी जो है वह काम चला सकता हूं हुआ करी में काफे इदा सही जो है वो पड़ता है अब फाइनली बात करें इसके बटन प्लेश्मेंट की जैसे कि आप जो है यहां पर जो है जो है जो है जो है यह तरीके से यह डिजिटल जूम करता है और कोई से लेंस वागेर के अंदर नहीं जाता है तो फिर मैं सब्स बहुत साथा चीजों में काम आता है आपको एक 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 रिक बता देता हूँ अगर आप इसको एक बार दबा के रखोगे तो फिर जो है यह लॉक हो चुका है इसका मतले सब्सक्राइब कर देदा जितना भी इंबल को हिला लोगे यह जो है वो उसको हिलेगा नहीं जैसे आ अगर आप सोलो शूटर हो अगर आप अकेले जो है वह शूटिंग करते है तो फिर उसके अंदर एक्टिव ट्रेकिंग जो है बहुत ज़्यादा मदद करती है अगर आप इस वाटन को दो बार दबाने से यह कैमरा जो है बदल देता है और शबसे शांदर चीज के अंदर इसके अंदर आपको एक बार दबाएक उसके बाद दूबार दबाएक रखना पड़ता है और फिर जो है वह स्पोर्स मोड जो है अवेलेबर जाता है यह मोटर्स की हाई एफिंशन से का यूज करता था कि आप सास अधा एक्टिव शॉट्स जो है वह ले सको बिना किसी ज यह वह सेलेट कर सकते हो तो मैं आपको सेज़्िस करूंगा कि अब ये कर लेना अगर आपको दो निएक जाने हो दो था मैड्रिव यह बैट्री जाना है और आपको इस व्युस्यूंत पावर ओन आफ कर नहीं तो फिर आप इसको दबा के रखोगे तो फिर आफ हो जाए ग और वापस दबाके रखोगे तो फिर यहारा gimbal वो अन हो जाएगा जोईस्टिक से आपसके movement लो control कर सकते हैं जैसे कि मैंने बताया इससे आप recording चालू कर सकते हैं recording बंद कर सकते हैं तो यह तो सारे की सारे buttons का कमाल और अब जो है मैं finally आजाता हूं इसके usage के उपर तो इसका usage जो है वो आपको थोरा सा जो है वो time लगेगा इसको सीखने मेरा ये पहला gimbal है इसलिए मुझे तो बहुत ही जदा जो है वो time लग रहा है इसके पहला तो मैं इसको movements वगेरा control करने में जो है वो थोरा सा time लगता है उसके बाद जो है ये एक typical gimbal की तरह नहीं है वाद तो आपको ऐसे इसको set करना पड़ेगा थोरा सा time लगता है इसको set करने में लेकिन अगर आप इसको set करना सीख गए एक बार तो फिर आपको जो है वो time नहीं लेगा मैं थोरा सा noob हूं gimbal की मामले में इसलिए मुझे लगा इतना जादा time और फिर उसके बाद आप नीचे व बहुत जदा अच्छी है जमने इसको डब में से निका रहा तो फिर जीरो परसेंट चार्ज साइए वह चालू भी नहीं हो रहा था तो इसको charging में लगा रखा लगा कर लगा और लगभा दो घंटे लगे इसको पूरा का पूरा चार्ज होने में इसकी तो बैटरी लाइफ पंदरा घंटे की अब पंदरा घंटे तक आपका फूटेज वगएर जो है वह समाल सकता है अगर आप इस पे नॉर्मल फोन लगा रखो आले कि अपकी बैटर लाइफ जो है पके फोन के वेट के हिसाब से भी जो है वह वह डिपेंड कर सकती हो और अब जिस तरीके के लें अच्छी बात यह है कि इस बार इन लोग ने जो है वो यूएसबी टाइप सी दिये इसके अंदर इसको चार्ज करने के लिए इसके पहले के मॉडल में जो है माइक्र यूएसबी टाइप सी आती है साथ यहां पर एक यूएसबी का पोर्ट भी दे रखा है जिससे कि आप फोनको चार्ज कर सकते हैं जो कि एक और प्लस पॉइंट है और तीहले दीजए के गिंबस से अंदर अक सर येवाले जो पोर्ट होते थे वह जो है बंद हो जाते थे उसके मोटर नहीं कर सकता मुझे थर्ट पार्ट चीज़इगं वह यूज्स करने हैं इसके अंदर But overall, it's still nice, it's a really great stabilizer, काफी दर शांदर फुटेज़ आती हैं, जैसे है कि आपने देखा ही सही, And I can definitely recommend it to any beginner filmmaker. Or then, उस बाले बंदे को stabilizer फुटेज एनने का शौक है, या फिर को यूट्यूबर हुआ. So this thing is like worth investing. I hope आपका यवाली वीडियो पसंद आगे भाइयो, दिसमें स्टेगर साइनिक आफ, जैहन.